हेलो गाइस, कुछ लोग कहते हैं Jalebi बनाना बहुत ही मुश्किल का काम है। कोई भी मुश्किल काम नहीं है। चलिए आज बहुत ही आसान तरीके से हम आपको Jalebi बनाना सिखाएंगे और बहुत ही crispy एंड कुरकुरे। तो अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। तो मैंने Jalebi बनाने के लिए क्या-क्या ली हूँ वो आप देख सकते हैं। चीनी, इनो एंड मैदा और पानी। और ये बहुत ही इजी है, हम बनाते जाएंगे और आपके इसका मेज़रमेंट आपको बताते जाएंगे। तो हम इसमें पहले चीनी डालेंगे। चीनी हम डेढ़ कप लेंगे, यानी इस प्याले से हम डेढ़ प्याला चीनी लेंगे। और मेज़रमेंट का हमेशा आप याद रखिएगा, इससे आपकी Jalebi परफेक्ट बनेगी, नहीं तो आपकी Jalebi ख़राब भी हो सकती है। और इसमें हम एक प्याला पानी डालेंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। तो याद रखिए डेढ़ कप चीनी में हम एक कप पानी डालेंगे। और इसमें आप जो भी आपको मिक्स करना है, जैसे कि आप फ्रूट कलर या फिर आप थोड़ी सी केसर की धागे और थोड़ी सी हम इसमें नींबू का जूस डाल दिए हैं और थोड़ी सी हम फ्रूट फूड कलर डाल दिए हैं, जिससे इसकी कलर अच्छी आएगी। और नींबू का जूस डालने का ये रीज़न है कि ये जल्दी जमेगी नहीं। तो ये चाशनी हो गई है रेडी। तो चलिए हम Jalebi का डो बनाते हैं। इसके लिए हम डेढ़ कप मैदा लिए हैं और मैदा को घोल लेंगे और इसमें हम थोड़ी सी पहले घी डालेंगे। अगर आपके पास घी नहीं है, ऑयल डाल दीजिए। तो हम इसे छोटे चम्मच से दो चम्मच के करीब हम इसमें घी डालेंगे। इससे ये बहुत ही crispy कुरकुरे बनेंगे। और इसमें हम थोड़ी थोड़ी सी पानी डाल करके एक डो लगाएंगे। बहुत ही आसान है बनाना, बस कुछ टिप्स को ध्यान रखना है। और ये Jalebi बहुत ही बाज़ार जैसी crispy kurkuri बन के रेडी हो जाते हैं। तो ये देखिए इसकी टेक्सचर कुछ इस तरह से होनी चाहिए, थोड़ी सी थिक रहती है ये केक के बैटर से। डो बिल्कुल रेडी हो गई है, अब देख सकते हैं। तो हम इसमें थोड़ी सी डालेंगे फूड कलर, अगर आप चाहें तो डालें, नहीं तो इग्नोर भी कर सकते हैं। तो देखिए मैंने इसमें भी थोड़ी सी डाल दी और मिक्स कर लेंगे। इससे इसकी कलर अच्छी लगती है और Jalebi भी बहुत ही सुंदर लगती है देखने में एंड ब्यूटीफुल लगती है देखने में। तो आप देखेंगे। और इसमें हम डाल देंगे अब इनो। तो इनो मैंने थोड़ी सी ही बना रही हूँ, तो इसमें हम हाफ़ इनो डालेंगे। अगर आप ज़्यादा बना रहे हैं तो आप ज़्यादा इनो डालें।
और इनो डाल करके हम मिक्स कर देंगे। अगर आपके पास इनो नहीं है तो आप बेकिंग पाउडर डाल सकते हैं एक चम्मच। चाय वाली चम्मच से आप एक चम्मच डालेंगे बेकिंग पाउडर तो उससे भी अच्छी फूल जाती है। तो ये देखिए इसकी अच्छी सी बन गई है। और चलिए एक कोइन बनाते हैं जिसे हम Jalebi बनाएंगे। तो एक प्लास्टिक ले लेंगे इस तरह से, आपके घर में भी होगी प्लास्टिक। तो इसे हम जिस तरह से चार भाग होते हैं उससे नीचे से हम काट लेंगे इस तरह से, और उसमें से हम एक हिस्सा ले लेंगे। तो देखिए इस तरह से कट गई है और ये नीचे वाली कोना की साइड है। और ये देखिए कितनी अच्छी सी कोइन बन जाती है। तो ये बहुत ही अच्छी से बहुत ही इजी है तो इसे बनाना। और इसे हम कैंची से थोड़ी सी काट लेंगे और इसमें हम बेटर को भर लेंगे। देखिए कितनी अच्छी सी। और ये देखिए, और एक प्याले में आप इसे रख दीजिए, नहीं तो आपका इधर उधर इसकी बेटर फैल जाती है, तो आप इसी में रखिएगा। और देखिए इस तरफ तेल भी गर्म हो गई है, तो थोड़ी सी हम डाल करके इसे चेक किए हैं किस तरह से गर्म होनी चाहिए। तो ज़्यादा हाई फ्लेम पे नहीं बनाएंगे, लो टू मीडियम फ्लेम पे हम Jalebi बनाएंगे। और ये देखिए Jalebi अपने आप शेप ले लेती है, ये कोई मुश्किल काम नहीं है बनाना। तो आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा, बहुत ही आसान और बहुत ही सिंपल है बनाना। और देखिए इस तरह से हम लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे हम चला च, बनाएंगे, अलट पलट करते रहेंगे और इसी तरह पलट करके हम इसे बना लेंगे। अब चाहे अगर ज़्यादा इस आपको कुरकुरे पसंद है तो इसे अच्छे से crispy कर लें। अगर आपको kurkuri नहीं पसंद है तो आप थोड़ी सी हल्की सी ही रहने दें, ज़्यादा kurkuri ना बनाएं और ज़्यादा उसकी लाल ना करें। और हम इसे चाशनी में डाल देंगे। चाशनी हम दूसरे गैस पर रखे हुए हैं तो उधर हम डाल दे रहे हैं। और इस तरफ तेल फिर से गर्म है, तो low to low to medium flame पर हम करके रखे हैं। तो इसमें भी हम इसी तरह Jalebi बनाते जाएंगे और इसी तरह छानते जाएंगे। तो आपने देखा है ना Jalebi बनाना आसान। कौन कहता है Jalebi बनाना मुश्किल काम है? कोई मुश्किल नहीं है। Jalebi टेढ़ी मेढ़ी तो बनाना है, कौन सी सीधी बनाना है। Jalebi तो टेढ़ी ही होती है। और ये देखिए मैंने चाशनी से निकाल करके दिखा रही हूँ आपको, कितनी खूबसूरत कलर आई है माशाअल्लाह। और मैं सब बन जाएंगे उसके बाद आपको दिखाएंगे। देखिए और सेम इसी तरह से हम सब जलेबियों को बनाते जाएंगे। आप तीन चार ऐसे करके जैसे आपका मन करे उतना जितना बड़ा आपका कढ़ाई है उसी हिसाब से आप बनाते जाएं। इसमें ना ज़्यादा तेल लगता है और ना ज़्यादा चीनी और ना ज़्यादा बाहर से मुझे कुछ सामान लाना पड़ता है। तो घर की छोटी मोटी किचन की छोटी मोटी सामान से हम बहुत ही अच्छी डिश बनाएंगे और घर में मीठा बना करके हम पूरी फैमिली एंजॉय कर सकते हैं। आपने डेढ़ कप में बहुत सारा Jalebi बना लेंगे पूरी फैमिली के लिए। और तेल गरम है तो हम इस तरफ दिखा देते हैं आपको, फिर हम बाद में बनाएंगे। तो देखिए कितनी अच्छी सी ये Jalebi हो गई है रेडी और रस से भरी हुई रस भरी Jalebi है kurkuri. मुझे kurkuri Jalebi बहुत पसंद है, इसीलिए मैं kurkuri बनाई हूँ और ये बहुत ही kurkuri है। हाथ मैंने धोई भी नहीं हूँ, देख सकते हैं मेरे हाथ में आटा भी लगी हुई है और मैं धोई नहीं क्योंकि मुझे वीडियो में शूट करना था और और भी बनाना है तो मैं हाथ धो लूँगी एक ही साथ बना करके। तो देखिए कितनी अच्छी से इसमें देख सकते हैं आपने कितनी अच्छी से चाशनी इसमें पी लिया है और बहुत ही अच्छी kurkuri है। माशाल्लाह आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही आसान और बहुत ही सिंपल तरीका है ये Jalebi बनाने का। और वीडियो बना वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ट्राई करने के बाद अगर आपको ये Jalebi अच्छी बनी और आपको रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, साथ में बेल आइकन का भी बटन प्रेस कीजिएगा और हमेशा हमारे साथ रहने के लिए सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। और जो भी वीडियो मैं बनाती हूँ वो वीडियो देखने के लिए प्लीज़ मेरी वीडियो पे बने रहने के लिए बेल आइकन का बटन भी प्रेस करें ताकि उससे मेरी आने वाली जो भी वीडियो होगी सबसे पहले आप देख देखेंगे। और ये देख रहे हैं माशाल्लाह crispy kurkuri Jalebi बन कर के रेडी हो गई है। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा। फिर मिलेंगे दूसरी वीडियो में, जब तक के लिए अल्लाह।